हेलो फ्रेंड्स, मैं मनीषा स्वागत करती हूँ आपका MLT Education Point पर। आज हम बात करेंगे सेल के बारे में कि सेल क्या होता है, किसने इसकी डिस्कवरी की थी, इसके फंक्शन क्या-क्या होते हैं। तो आइए देखते हैं सेल के बारे में। Cell are the basic fundamental unit of life. Cell क्या है? बेसिक फंडामेंटल यूनिट है किसकी? लाइफ की। फंडामेंटल से बात करें हम तो ये क्या है, एक बेस है हमारी लाइफ के लिए। जैसे एक बिल्डिंग बनाने के लिए हमें फ्लोर की ज़रूरत होती है, बिना फ्लोर के आप बिल्डिंग नहीं बना सकते। वैसे ही सेल क्या है, एक फ्लोर है, बेस की तरह है, यानी कि फंडामेंटल यूनिट है। यूनिट मतलब कि सेल क्या है, खुद में ही कंप्लीट है, यानी कि उसमें हर वो एक्टिविटी होती है जो कि लाइफ के लिए असेंशियल होती है, लाइक मेटाबॉलिज्म, रिस्पायरेशन, रिप्रोडक्शन, ये सारी चीज़ें जो है, एक्टिविटी जो है वो सेल के अंदर होती है। इसीलिए हम इसको यूनिट कहते हैं, यानी कि ये खुद में ही कंप्लीट है। तो लाइफ के लिए क्या ज़रूरी होती है, सेल जो है वो ज़रूरी होती है। आज छोटे से बड़े लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है वो सेल से मिलकर बने होते हैं, वो चाहे एनिमल हो या फिर प्लांट हो। ठीक है, अगला बात करते हैं, cell are the smallest structural and functional unit of life. Cell are the smallest unit, यानी कि इतनी स्मॉलेस्ट कि हम इसको नेक्ड आई से, खुली आंखों से नहीं देख सकते। इसको देखने के लिए हमें माइक्रोस्कोप की ज़रूरत होती है। स्ट्रक्चरल की बात करें हम तो सेल क्या है, एक ऑर्गेनिज्म को, अ, स्ट्रक्चर प्रोवाइड करती है। जैसे कि हम बात करें, मैंने यहाँ आपको बताया कि कुछ ऑर्गेनिज्म जो होते हैं वो यूनिसेल्यूलर होते हैं और कुछ जो होते हैं वो मल्टीसेल्यूलर होते हैं। तो ये जो यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म है वो सिंगल सेल से मिलकर बने हुए होते हैं, लाइक बैक्टीरिया या ईस्ट। तो मैं हम, मैं आपको स्ट्रक्चर क्यों बता रही हूँ, क्योंकि ये सिंगल सेल से बने हुए जो ऑर्गेनिज्म है, जिसे हम यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म कहते हैं, ये क्या कर रहे हैं, सेल से, एक ही सेल से बने हुए होते हैं। तो ये इसका स्ट्रक्चर है, ये एक बैक्टीरिया है या फिर एक ईस्ट है, इसको हम कह सकते हैं। तो डायग्राम जैसे इसका, ये इसका स्ट्रक्चर ऐसे हो सकता है, ठीक है, ये ऐसे हो सकता है। तो ये एक ही सेल से मिलकर बना हुआ है, उसे स्ट्रक्चर प्रोवाइड कर रहा है, तो इसीलिए हम इसको स्ट्रक्चरल भी कहते हैं। फंक्शनल यानी कि ये बहुत सारे फंक्शन परफॉर्म करती है, मैंने आपको बताया ही है कि मेटाबॉलिज्म, रिप्रोडक्शन, ये सारे फंक्शन परफॉर्म करती है जो कि लाइफ के लिए असेंशियल होते हैं। तो इसमें क्या हम एक सेल से, यानी कि ये एक ऐसा बेस है जिसके ऊपर अपन, अ, जैसे कोई भी ऐसी चीज़ है जिसके ऊपर अपन एक बॉडी डेवलप कर सकते हैं। तो सेल से ही मिलकर मिलकर, जैसे ह्यूमन बॉडी की बात करें तो सेल से ही मिलकर बॉडी बनी होती है, सेल से ही मिलकर ऑर्गेनिज्म बने होते हैं। कैसे बनता है, जैसे कि ये हमारे क्या है, एक सेल है। जब ये ग्रुप ऑफ सेल आपस में जुड़ेंगे तो क्या बनाएंगे, टिश्यू बनाएंगे, ठीक है। और ये टिश्यू आपस में मिलकर क्या बनाएगा, एक ऑर्गन बनाएगा। लाइक जैसे मैंने यहाँ पे किडनी बनाई है जो कि एक्सक्रीटर सिस्टम में आती है, जैसे किडनी हो गया, अदर ऑर्गन जैसे स्टमक ले लो, ठीक है, हार्ट ले लो, तो ये सब क्या है, ऑर्गन है तो ये किससे मिलकर बने हुए हैं? टिश्यू से मिलकर बने हुए हैं। और ये ऑर्गन मिलकर क्या बनाते हैं? एक सिस्टम बनाते हैं, लाइक एक्सक्रीटरी सिस्टम, ठीक है। जैसे अगर स्टमक की बात करें तो वो डाइजेस्टिव सिस्टम में आता है, जैसे सर्कुलेटरी सिस्टम हो गया, रिप्रोडक्टिव सिस्टम हो गया। तो ये सारे सिस्टम जो है वो किससे मिलकर बने हुए होते हैं? ऑर्गन से मिलकर बने हुए होते हैं। और ये सारे सिस्टम मिलकर क्या बनाते हैं? एक ह्यूमन बॉडी बनाते हैं। जैसे आगे बात करते हैं, all organism are made up of cell. मैंने आपको बताया ही है कि कोई भी ऑर्गेनिज्म हो, छोटा से बड़ा, वो सेल से मिलकर बने हुए होते हैं, जैसे यूनिसेल्यूलर हो या फिर मल्टी सेल्यूलर हो। यूनिसेल्यूलर मैंने आपको बता ही दिया है, जो कि सिंगल सेल से मिलकर बना हुआ होता है, लाइक बैक्टीरिया और ईस्ट। मल्टी सेल्यूलर के लिए मल्टी मतलब कि बहुत सारी सेल से मिलकर बना हुआ होता है, लाइक एनिमल और प्लांट। एनिमल में ह्यूमन भी आते हैं। साइज की बात करें हम तो सबसे लार्जेस्ट सेल जो होती है वो कौन सी होती है? ओवम सेल, जो कि 120 माइक्रोमीटर की होती है। और सबसे स्मॉलेस्ट सेल जो होती है वो होती है स्पर्म सेल, यानी कि वो 5 माइक्रोमीटर की होती है। और इन दोनों से ही मिलकर क्या बनती है? हमारी सेल बनती है, यानी कि नई बॉडी डेवलप होती है। कैसे? जब ये स्पर्मेटोजोआ और ओवम आपस में फ्यूज होते हैं तो क्या बनाते हैं? जाइगोट बनाते हैं। क्या बनाते हैं? जाइगोट बनाते हैं। ये क्या है? हमारी एक सेल है और इसी सेल से मिलकर हमारी क्या बनती है? बॉडी बनती है, यानी कि एक बॉडी डेवलप होती है। कैसे बनती है? ये ये हमारी सेल है और इसी सेल से मिलकर एक बॉडी डेवलप होती है। तो ये हो गया हमारा इंट्रोडक्शन। अब हम बात करते हैं डिस्कवरी की। तो सेल को सबसे पहले डिस्कवर्ड किसने किया था? सबसे पहले बात करें हम रॉबर्ट हुक की, तो इन्होंने 1665 में सेल को डिस्कवर्ड किया था कि first discovered by Robert Hooke in 1665, यानी कि 1665 में रॉबर्ट हुक ने इसको सेल का नाम दिया था। कैसे दिया था, उन्होंने क्या ऑब्जर्व किया था? तो observe a piece of bottle cork under a compound microscope, यानी कि इनके द्वारा एक माइक्रोस्कोप इन्होंने बनाया था और उसमें इन्होंने ये जो पेड़ की छाल होती है जिसे हम बोतल कॉर्क कहते हैं उसको ऑब्जर्व किया। तो इनको ऐसे छोटे छोटे रूम जैसा स्ट्रक्चर इनको दिखाई दिया, ठीक है, ऐसा रूम जैसा स्ट्रक्चर उस पेड़ की छाल में इनको दिखाई गया। Notice room like structure he named this cell. तो इनको क्या है, उसमें रूम जैसा स्ट्रक्चर दिखाई दिया और जब उन्होंने ये स्ट्रक्चर देखा तो उनको याद आया कि ऐसा सेम स्ट्रक्चर मैंने देखा है। तो उनको याद आया वो सेम स्ट्रक्चर कहाँ पे देखा, उन्होंने देखा था हनी कॉम कंपार्टमेंट्स, यानी कि ये जो मधुमक्खी का छत्ता होता है उसके अंदर जो कंपार्टमेंट्स होते हैं वो इसी तरह के होते हैं, ठीक है। जिन्होंने, इन्होंने देखा था कि ये रूम जैसा स्ट्रक्चर है, ऐसा ही सेम स्ट्रक्चर जो है वो मधुमक्खी के छत्ते के जो कंपार्टमेंट्स है उसमें होते हैं। तो उन्होंने इसको क्या नाम दिया था, सेल का नाम दिया था। लेकिन इनका जो माइक्रोस्कोप है उसकी मैग्निफिकेशन जो है वो लो होने के कारण हाई नहीं थी, उसका के कारण ये क्या है उसको डिटेल स्ट्रक्चर इसका नहीं देख पाए और इन्होंने इस सेल को क्या बताया, डेड सेल बताया, ठीक है। लिविंग सेल इन्होंने इसको नहीं बताया, इन्होंने बताया कि ये सेल जो है वो डेड सेल है, क्योंकि इनके जो कंपाउंड माइक्रोस्कोप इनका जो था उसकी मैग्निफिकेशन पावर जो थी वो कम थी।
ठीक है, ये बात हो गई किसकी, रॉबर्ट हुक की। अब बात करें ल्यूवेनहॉक की, तो 1674 में इन्होंने इसी सेल को क्या बताया था कि ये सेल जो है वो लिविंग सेल है। इन्होंने देखा था कि free living cell in pond water by using higher magnification compound microscope. फिर इन्होंने क्या किया, एक higher magnification compound microscope use किया और तालाब के पानी में इन्होंने देखा कि सेल जो है इसके अंदर जो सेल्स प्रेजेंट्स है वो क्या है, मूव कर रही है। ठीक है, इसके अंदर मोबिलिटी इन्होंने देखी, तो वो मूव करती हुई सेल को इन्होंने क्या बोला कि ये सेल जो है वो लिविंग सेल है। This named as animalcules. ठीक है, इन्होंने एनिमलक्यूल्स जो है उसको नाम दिया था आ, सबसे पहले कि ये जो लिविंग स्ट्रक्चर इनको दिखाई दे रहा है अंदर, उसको इन्होंने एनिमलक्यूल्स नाम दिया था। उसके बाद आए रॉबर्ट ब्राउन। रॉबर्ट ब्राउन ने 1831 में बताया था कि ही describe nucleus present in cell, यानी कि इस सेल के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, न्यूक्लियस भी प्रेजेंट होता है। क्लियर है, ये हो गए हमारे डिस्कवरी के बारे में। अब हम बात करते हैं कि इंपॉर्टेंट cell theory के बारे में। तो देखते हैं cell theory क्या कहती है। Cell theory are proposed by the German scientist के द्वारा प्रपोज्ड की गई थी। कौन कौन से साइंटिस्ट है वो? थियोडर श्वान और मैथियस श्लेडन। ठीक है, इन दोनों ने मिलकर cell theory दी थी। श्वान ने दी थी 1839 में और श्लेडन ने दी थी 1838 में। क्या बोला था इन्होंने कि all living species are composed of cells. जैसे में कि हमने डेफिनेशन में देखा कि सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है वो लिविंग स्पीसीज जो है वो किससे मिलकर बने हुए हैं, सेल से मिलकर बने हुए हैं। बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ, ये भी हमने देखा कि सेल क्या है, बेसिक यूनिट है, ये खुद में ही कंप्लीट है, इसी से मिलकर ऑर्गेनिज्म जो है वो बने हुए होते हैं। रुडोल्फ विर्चो ने बताया था कि cell arises from pre existing cells. अब ये प्री एग्जिस्टिंग सेल क्या होता है, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि ओवम और स्पर्मेटोजोआ दोनों से मिलकर क्या बने हुए होते हैं, ठीक है, क्या मिलता है, जाइगोट बनता है। तो जाइगोट ये क्या है, हमारी सेल है, ठीक है। तो ये प्री एग्जिस्टिंग सेल है, यानी कि पहले से ही जो सेल थी उससे ही नई सेल बनी है, ठीक है, पहले जो सेल थी उसी से नई सेल बनी है। जैसे एग्जाम्पल देखें हम, तो हम कोई पौधा लगाते हैं तो सबसे पहले हम उस पौधे का बीज लगाएंगे, ठीक है। तो ये बीज कहाँ से आया, ये बीज किसी पौधे से ही आया। वैसे ही सेल जो है वो पुरानी जो सेल थी उसी से बनी है और इसी सेल से न्यू बॉडी जो है वो डेवलप होती है। तो क्या कह रहा है ये, cell arises for pre existing cell, ये जो पुरानी सेल है इसी से हमारी नई सेल और इसी सेल से बॉडी डेवलप होती है। मॉडर्न थ्योरी क्या कहती है, ये कहती है कि genetic information is passed from one cell to another. अब ये जो सेल है इस सेल से जो न्यू बॉडी डेवलप होगी, नई सेल जो डेवलप होगी, ठीक है, तो इससे क्या होगा, जेनेटिक इंफॉर्मेशन जो है वो ट्रांसफ़र होगी, ठीक है। इसके अंदर जो है न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस के अंदर डीएनए होता है, वो जेनेटिक इंफॉर्मेशन जो है वो पास करता है। तो ये हो गई cell theory. अब हम बात करते हैं इसके टाइप्स के बारे में।
इसमें देखते हैं हम types of cell में बेस्ट सेल्यूलर स्ट्रक्चर पे अगर बेस्ट है तो उस पर देखें तो ये दो टाइप का होता है, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक। यूकैरियोटिक में हम बात करें तो कैरियोटिक का मतलब हम समझेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, न्यूक्लियस, ठीक है, और यू का मतलब होता है ट्रू, यानी कि इसमें न्यूक्लियस जो है वो प्रेजेंट होता है, ट्रू न्यूक्लियस जो है वो प्रेजेंट होता है। अब इसके अपोजिट इसको समझ लें हम कि इसमें प्रेजेंट होता है तो इसमें नहीं होता है। प्रोकैरियोटिक मतलब कि इसमें न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं होता है और इसमें प्रेजेंट होता है। साइज की बात करें हम तो साइज वन टू टेन माइक्रोमीटर और यूकैरियोटिक में बात करें तो ये साइज में थोड़ा सा बड़ा होता है, फाइव टू हंड्रेड माइक्रोमीटर। न्यूक्लियस की बात करें हम तो इसमें एब्सेंट होता है और इसमें प्रेजेंट होता है। इसमें पूरा ही एब्सेंट नहीं होता है क्योंकि इसमें क्या होता है कि ये जो प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है इसमें जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो होती है, न्यूक्लियर इन्वेलप जो होता है वो इसमें नहीं होता है। इसी कारण से इसको कहा जाता है कि ये वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं है, इसलिए इसको एब्सेंट बताया जाता है। बाकी इसके अंदर जो न्यूक्लियर इन्वेलप होता है वो एब्सेंट होता है। न्यूक्लियोलस इसमें एब्सेंट होता है और इसमें प्रेजेंट होता है। सेल ऑर्गेनल्स, सेल ऑर्गेनल्स भी हम आगे पढ़ेंगे कि कौन-कौन सा सेल ऑर्गेनल्स होते हैं, तो ये इसमें एब्सेंट होते हैं प्रोकैरियोटिक में और यूकैरियोटिक में प्रेजेंट होते हैं। क्रोमोसोम, क्रोमोसोम जो है इसमें सिंगल होता है और इसमें मोर देन वन होता है। कौन कौन से प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है एग्जाम्पल की बात करें तो लाइक बैक्टीरिया, ईस्ट, और यूकैरियोटिक की बात करें तो एनिमल और प्लांट जिसमें न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है उसे हम कहते हैं यूकैरियोटिक एनिमल और प्लांट। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है या तो पूछ लिया जाता है कि यूकैरियोटिक का एग्जाम्पल बताओ, प्रोकैरियोटिक का एग्जाम्पल बताओ, या फिर ये दे देंगे इसमें से पूछेंगे कि यूकैरियोटिक कौन सा है। आगे बात करें डिफरेंस बिटवीन एनिमल सेल और प्लांट सेल में, तो ये क्या है, प्रो इसमें आते हैं यूकैरियोटिक में आते हैं। तो प्लांट सेल में जो सेल वाल जो है वो प्रेजेंट होती है और एनिमल सेल में सेल वाल जो है वो एब्सेंट होती है। सेल मेम्ब्रेन, सेल मेम्ब्रेन दोनों में ही प्रेजेंट होती है। तो प्लांट सेल से उसमें क्या सेल वाल भी प्रेजेंट होती है और सेल मेम्ब्रेन भी प्रेजेंट होती है, जबकि एनिमल सेल में केवल सेल मेम्ब्रेन होती है। न्यूक्लियस, न्यूक्लियस जो है वो प्लांट सेल और एनिमल सेल दोनों में प्रेजेंट होता है। प्लास्टिड, प्लास्टिड जो है वो किसमें प्रेजेंट होता है, केवल प्लांट सेल में, एनिमल सेल में नहीं प्रेजेंट होता है। लाइसोसोम, लाइसोसोम जो है वो प्रेजेंट होता है प्लांट सेल में बट वेरी रेयर होता है, और एनिमल सेल में जो प्लांट लाइसोसोम जो है वो प्रेजेंट होता है। सीलिया, सीलिया प्लांट सेल में एब्सेंट होता है और एनिमल सेल में सीलिया जो है वो प्रेजेंट होता है। तो ये हो गया टाइप्स और हमारे डिफरेंस बिटवीन प्लांट सेल और एनिमल सेल। अब हम बात करते हैं इसके स्ट्रक्चर और फंक्शन के बारे में। अब हम बात करते हैं cell structure के बारे में। तो ये है हमारा सेल का स्ट्रक्चर।
इसमें हम सबसे पहले बात करें किसकी, सेल के पार्ट की, तो सबसे पहले सेल के पार्ट में क्या आएगा, सेल मेम्ब्रेन। जो प्लांट सेल होती है उसमें सेल वॉल प्रेजेंट होती है और सेल मेम्ब्रेन भी होती है। जो एनिमल सेल होती है उसमें सेल मेम्ब्रेन होती है। तो ह्यूमन बॉडी की अगर बात करें हम तो उसमें ये जो सेल मेम्ब्रेन है ये क्या है, सेल का पार्ट है। न्यूक्लियस भी सेल का पार्ट है और हमारा साइटोप्लाज्म जो है वो भी सेल का पार्ट है। बाकी के जो भी प्रेजेंट है वो सेल ऑर्गेनल्स में आते हैं। तो सेल पार्ट से स्टार्ट करें सेल मेम्ब्रेन। सेल मेम्ब्रेन का काम क्या होता है, ये हमारे इसके अंदर जितने भी ऑर्गेनल्स प्रेजेंट है उसको प्रोटेक्ट करना, एक स्ट्रक्चर प्रोवाइड करना और सपोर्ट करना, ये हमारे किसका काम होता है, सेल मेम्ब्रेन का काम होता है। देन आता है साइटोप्लाज्म। इसके अंदर ये जो फ्लूइड भरा है उसे हम कहते हैं साइटोप्लाज्म, जिसके अंदर ये सारे सेल ऑर्गेनल्स होते हैं। उसके बाद देन आता है पार्ट में हमारा न्यूक्लियस। न्यूक्लियस क्या है, ये न्यूक्लियस जो है वो सेल की जितनी भी एक्टिविटी होती है, यानी कि ये सेल जो भी एक्टिविटी करता है उसको रेगुलेट करने का काम कौन करता है, न्यूक्लियस करता है। और इसी के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, डीएनए प्रेजेंट होता है, जिसे हम जेनेटिक मटेरियल कहते हैं। तो ये क्या करता है, जेनेटिक इंफॉर्मेशन ट्रांसफर करने का काम करता है। बाकी इन सब के बारे में डिटेल में भी हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, लेकिन अभी हम इसका डायग्राम समझ लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। उसके बाद ये तो हो गए हमारे सेल के पार्ट। अब हम चलते हैं सेल ऑर्गेनल्स पे। तो इसी न्यूक्लियस के अंदर हमारा क्या प्रेजेंट होता है, न्यूक्लियोलस प्रेजेंट होता है। ये जो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है वो क्या है, न्यूक्लियोलस। तो ये क्या काम करता है, प्रोटीन का सिंथेसिस तो करता ही है, साथ ही साथ राइबोसोम को प्रोडक्शन का भी काम करता है, क्योंकि इसी से क्या अटैच है, ये हमारा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम अटैच है। इधर भी आपको दिख रहा होगा, इधर भी। तो इसी से क्या अटैच है, ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम अटैच है, जो कि दो टाइप का होता है, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और रफ एंडोप्लाज्मिक। जिसके ऊपर राइबोसोम नहीं प्रेजेंट है उसे हम कहते हैं स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, और जिसके ऊपर राइबोसोम प्रेजेंट है उसे हम क्या कहते हैं, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। क्लियर है? तो ये क्या काम करता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, इसके ऊपर क्या प्रेजेंट है, राइबोसोम प्रेजेंट है। तो उस राइबोसोम को हम क्या कहते हैं, प्रोटीन की फैक्ट्री कहते हैं। तो ये प्रोटीन सिंथेसिस का काम करता है और प्रोटीन को ट्रांसपोर्टेशन करने का काम भी करता है। तो ये हो गया हमारा किसके बारे में, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बारे में। अब हम चलते हैं माइटोकॉन्ड्रिया के पास। ये भी क्या है, सेल ऑर्गेनल्स है। माइटोकॉन्ड्रिया का काम क्या होता है, ये जो सेल जितनी भी एक्टिविटी करती है तो उसके लिए जैसे हम काम करते हैं तो हमें भी एनर्जी की ज़रूरत होती है, तो सेल काम करेगी तो इसको भी एनर्जी की ज़रूरत होगी। तो माइटोकॉन्ड्रिया क्या करती है, इसको एनर्जी को, एनर्जी प्रोडक्शन का काम करती है, इसीलिए हम इसको पावर हाउस ऑफ सेल भी कहते हैं। क्लियर है, ये हो गया। अब हम बात करते हैं किसकी, लाइसोसोम की बात करते हैं। तो लाइसोसोम क्या है, इसे हम सुसाइडल बैग भी कहते हैं, क्योंकि जो भी डेड सेल होती है उसको डाइजेस्ट करने का काम कौन करता है, लाइसोसोम करता है, इसीलिए हम इसको डाइजेस्टिव सिस्टम भी कहते हैं सेल का। अब बात करते हैं किसकी, सेक्रेटरी वेसिकल की। तो सिक्रेटरी वेसिकल का काम क्या होता है, यहाँ पे आपको एक होल जैसा दिख रहा है, इसको देख के समझ में आ रहा होगा कि ये क्या करता है, सेल के बाहर जो ट्रांसपोर्ट करने का काम या फिर मूव करने का काम करता है मॉलिक्यूल को। जैसे कि हम डाइजेस्टिव सिस्टम में बात करें या स्टमक की बात करें, सॉरी, तो स्टमक में क्या होता है कि ये सिक्रेटरी वेसिकल जो प्रेजेंट होता है वो इसके अंदर जो प्रेजेंट डाइजेस्टिव एंजाइम जो होते हैं उसको मूव करने का या उसको ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है, ताकि फूड का जो है वो ब्रेकडाउन हो जाए, ठीक है। तो ये क्या करता है, वो ट्रांसपोर्ट कर रहा है डाइजेस्टिव एंजाइम को फूड का ब्रेकडाउन के लिए जो कि स्टमक के अंदर प्रेजेंट है। उसके बाद आते हैं गोल्जी अपरेटस। गोल्जी अपरेटस का काम क्या होता है, यानी कि ये जो हमारा क्या है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, ये क्या करता है, इसके ऊपर राइबोसोम प्रेजेंट है, मैंने आपको बताया प्रोटीन का सिंथेसिस, प्रोटीन का ट्रांसपोर्टेशन का काम करता है। तो यहाँ से प्रोटीन जाता है इसके पास में और ये उस प्रोटीन को मॉडिफाई करके फिर वहाँ पे लेके जाता है जहाँ पे उसकी ज़रूरत है। क्लियर है? तो एक और माइक्रोट्यूबुल्स, माइक्रोट्यूबुल्स का काम क्या होता है, ये बहुत सारी सेल को शेप देने का काम भी करता है और मेजर कंपोनेंट होता है सीलिया का, ठीक है। उसके बाद में एक बात और कि ये जो न्यूक्लियस है, एक ऐसी सेल है ह्यूमन बॉडी के अंदर जिसके अंदर न्यूक्लियस नहीं प्रेजेंट होता है, बाकी सभी में होता है, वो है आरबीसी। आरबीसी के अंदर जो मैच्योर आरबीसी है उसके अंदर जो है वो न्यूक्लियस नहीं प्रेजेंट होता है। अब हम बात करेंगे फंक्शन के बारे में कि सेल का फंक्शन क्या-क्या होता है। प्रोवाइड सपोर्ट एंड स्ट्रक्चर, ये क्या करता है, सपोर्ट और स्ट्रक्चर प्रोवाइड करता है। जैसे कि मैंने आपको बताया था जिसमें मेजर रोल जो है वो सेल मेम्ब्रेन का होता है। और प्लांट सेल की बात करें तो सेल वाल और सेल मेम्ब्रेन दोनों का काम होता है। तो सपोर्ट और स्ट्रक्चर प्रोवाइड करता है। जैसे कि हमारी स्किन है, स्किन में बहुत सारी स्किन में बहुत सारी सेल प्रेजेंट होती है जो कि स्ट्रक्चर भी प्रोवाइड करती है और सपोर्ट भी प्रोवाइड करती है। फैसिलिटेट ग्रोथ माइटोसिस, यानी कि जो माइटोसिस की प्रोसेस होती है उसमें जो पेरेंट सेल जो होती है वो डॉटर सेल में डिवाइड होती है, तो इसमें मल्टीप्लाई हो रहा है तो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ भी हो रही है उसमें, तो ये ग्रोथ में फैसिलिटी देती है। ट्रांसपोर्ट ऑफ सब्सटेंस, अब ये जो सेल है इसके अंदर जो भी केमिकल प्रोसेस होती है तो उससे क्या होता है, जो भी वेस्ट प्रोडक्शन होता है उसको ट्रांसपोर्ट करने का काम यानी कि एलिमिनेट करने का काम भी करती है सेल से। रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन इसमें माइटोसिस और मियोसिस दो प्रोसेस के द्वारा होता है। जो हम सेल डिवीजन पढ़ेंगे तो उसमें आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। जो इसमें मैंने आपको बताया कि पेरेंट सेल जो है वो डॉटर सेल में डिवाइड होती है, उस तरीके की प्रोसेस होगी। प्रोडक्शन ऑफ एनर्जी प्रोडक्शन का काम भी करती है। अब सेल इतना सारा काम करती है तो इसको एनर्जी की ज़रूरत भी होती है, तो एनर्जी के प्रोडक्शन करने का काम भी करती है। तो ये आज हमने सेल के बारे में पढ़ा, जिसमें हमने इसके स्ट्रक्चर, सेल इंट्रोडक्शन, उसकी थ्योरी और सभी के बारे में हमने डिटेल में पढ़ा। तो I hope आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। इसके स्ट्रक्चर के बारे में डिटेल में हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे, तो जुड़े रहिए हमारे साथ, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद।